शनिदेव अस्त होने जा रहे हैं। अस्त का मतलब होता है पावरहीन। शनिदेव अस्त होने जा रहे हैं। शनिदेव कुंभ राशि और मकर राशि के स्वामी होते हैं। तो आइए जानते हैं शनि का अस्त होना आपकी राशि के लिए क्या परिणाम देकर आएगा। शनिदेव कर्म प्रधान ग्रह हैं, न्याय के ग्रह हैं, वो अपनी ही राशि कुंभ में अस्त हो रहे हैं और किस उपाय से अस्त शनि के लाभ उठाए जा सकते हैं, यानी अस्त शनि को किस उपाय से जिंदा किया जा सकता है, जागृत किया जा सकता है, वो सब कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे। शनिदेव मंगल के घनिष्ठा नक्षत्र में अस्त हो जाएँगे। शनिदेव मंगल की आपस में लड़ाई है, यानी कि शनिदेव घनिष्ठा नक्षत्र में अस्त हो रहे हैं। घनिष्ठा नक्षत्र के मालिक स्वामी मंगल होते हैं। मंगल और शनि आपस में परम शत्रु हैं और परम शत्रु के नक्षत्र में जब शनि अस्त होंगे तो क्या प्रभाव होगा। 3 फरवरी से 3 मार्च तक अगर आपकी राशि के लिए ये शनि शुभ हुए तो आपको मालामाल कर देंगे, यानी अस्त भी शुभ हुए तो मालामाल और अस्त में अगर खराब हुए तो परेशानी पैदा करेंगे। अगर आपकी शनि या मंगल की महादशा या दशा या अंतर्दशा चल रही है तो आप पर प्रभाव अधिक होगा। अस्त क्या होता है, आप पहले अस्त होने को समझ लेते हैं। किसी भी ग्रह की शक्ति सूर्य से उसकी दूरी पर निर्भर करती है, क्योंकि सूर्य ग्रहों के राजा हैं और सूर्य ही सभी ग्रहों को प्रकाशमान करते हैं। सूर्य ही हर ग्रह के स्रोत हैं, यानी सूर्य से ही रोशनी निकल कर जाती है। सूर्य जो है वो प्रकाश है, शनि जो है वो अंधकार है। जो ग्रह अस्त होता है उसकी चमक खत्म हो जाती है, उसकी पावर खत्म हो जाती है। अस्त ग्रह जल जाता है और जो ग्रह जल जाता है उसके सभी गुण नष्ट हो जाते हैं, चाहे वो अच्छे गुण हो या अवगुण हो, उसके अंदर कुछ नहीं बचता। अस्त ग्रह नीच ग्रह की तरीके से फल देता है। जब भी ग्रह कोई अस्त होता है तो उससे रिजल्ट की उम्मीद नहीं की जा सकती है। हाँ, ऋषि पराशर कहते हैं कि 11वें भाव में वक्री ग्रह हो या अस्त ग्रह हो, उसके कुछ अच्छे परिणाम मिलते हैं, लेकिन बाकी भावों में नहीं मिलते हैं। शनि जब अस्त होता है तब महँगाई बढ़ती है, राजा और प्रजा के बीच में विरोध बढ़ता है। नौकरी करने वाले लोग थोड़े ज्यादा सावधान रहें, क्योंकि शनि कर्म प्रधान ग्रह हैं, शनि कर्मचारी हैं। तो नौकरी, वैसे इस दुनिया में ज़्यादातर लोग नौकरी करते हैं, तो नौकरी करने वाले लोग थोड़े से सावधान रहें। कोर्ट कचहरी, वाद विवाद, लड़ाई झगड़े में बिल्कुल भी ना फंसें। न्याय पाने में कठिनाई हो सकती है, मिलता मिलता न्याय आपके सामने से छिन सकता है, विलंब हो सकता है। लड़ाई झगड़े वाद विवाद से बचिएगा। जो लोग अध्यात्म से जुड़ेंगे, जो लोग अध्यात्म से जुड़े हुए काम करेंगे, ईश्वर की भक्ति करेंगे, ईश्वर का मार्ग अपनाएंगे, उनको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। ये बात आप समझ लें। और जो लोग मंदिर, गुरुद्वारे या किसी भी धर्म स्थान जाकर सेवा भाव रखेंगे, ईश्वर की भक्ति करना एक अलग बात है और ईश्वर की सेवा करना एक अलग बात है। तो जो लोग ये करेंगे उनको ही अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। और थोड़ी सावधानी तो सभी राशि वालों को रखनी ही पड़ेगी। अब शनि जब अस्त हो रहे हैं तो हमें क्या उपाय करना चाहिए, पहले उपाय बता देते हैं, फिर आपकी राशि का हाल जानेंगे। शनि पीड़ा हर स्तोत्र पढ़ें, शमी का पौधे की पूजा करें, या शमी का पौधा आपके घर में है तो पूजा करें, या लगा भी सकते हैं शुभ मुहूर्त में। श्री कृष्ण के नाम का जाप करें। जितना आप श्री कृष्ण के नाम का जाप करेंगे उतना आपको लाभ होगा। श्री कृष्ण गायत्री मंत्र का जाप करें, इससे भी आपको बहुत बहुत लाभ होगा। तो अब आप समझ गए कि अस्त ग्रह क्या होता है और शनि अपनी ही कुंभ राशि में जब अस्त होंगे तो आपकी राशि पर क्या प्रभाव डालेंगे, ये अब हम जानते हैं। और अगर आपको मेरी बात यहाँ तक समझ में आई है तो आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें और चैनल से जुड़ें। अब आपकी राशि की बारी, और कुछ दो चार उपाय और भी बीच-बीच में बताऊंगा ताकि आपको और राहत मिल सके। तो अब हम बात करते हैं आपकी राशि की। शनिदेव मेष राशि वालों के लिए दसवें व ग्यारहवें भाव के स्वामी होते हैं। घनिष्ठा नक्षत्र में अस्त हो रहे हैं तो आपकी राशि मेष के स्वामी ग्रह मंगल को ये बहुत ज्यादा प्रभावित नहीं करेंगे। अस्त होना यानी कि ग्रह की क्षमता खत्म होना, उसकी पावर खत्म होना, लेकिन ग्यारहवें भाव में अस्त ग्रह भी अच्छे रिजल्ट देता है। ग्यारहवां भाव आय का भाव है, आमदनी का भाव है, तो पैसे की घटत बढ़त चलेगी, थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि जीरो हो जाए। उन्नीस बीस फर्क आपकी आमदनी में पड़ेगा, आपकी कमाई में पड़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं होगा कि आप घाटे में चले जाएं, नुकसान में चले जाएं या बड़ी हानि हो जाए, ऐसा कतई नहीं होगा। सरकारी लाभ के योग भी बनेंगे, आपके आ, क्या कहते हैं आपके लाभ में भी वृद्धि होगी। हाँ, थोड़ा सा अप एंड डाउन को आप लेके चलिएगा। संतान संबंधी चिंता आपको हो सकती है, आपके स्वभाव में थोड़ा चिड़चिड़ापन आ सकता है, पारिवारिक जीवन में कलह कलेश थोड़ा बहुत हो सकता है। मेष राशि वालों के लिए महत्वपूर्ण समय है, बहुत ज़्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। ग्यारहवां भाव में कोई भी ग्रह बढ़िया फल देता है, चाहे वो नीच का हो या अस्त हो। प्रभावों में थोड़ी कमी आएगी। लाभ आपको सौ रुपए का हो रहा था तो हो सकता है कि पंचानवे रुपए का हो जाए, नब्बे रुपए का हो जाए या थोड़ा विलंब से हो जाए। अवैध साधनों से, अवैध तरीकों से, गलत तरीकों से धन कमाने की कोशिश मत करिएगा। धोखेबाज मित्रों से दूर रहिएगा। और Promotion मिल सकता है पर Promotion में देरी हो सकती है। आपने सोचा हो कल मिल जाए, लेकिन हो सकता है चार दिन बाद मिले। शेयर मार्केट में में सोच समझकर, बहुत सोच समझकर पैसा लगाइएगा। शॉर्टकट से पैसा कमाने के चक्कर में कहीं फंस ना जाए, सोच समझकर पैसा लगाइएगा। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करिएगा। बच्चों की शिक्षा पर अतिरिक्त धन खर्च हो सकता है या बच्चों की देखभाल पर अतिरिक्त धन खर्च हो सकता है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। हनुमान चालीसा पढ़ते रहिए, शराब और मांसाहार से दूरी बना के रखिए, नॉनवेज वगैरह मत खाइए। गरीबों का धन, गरीबों की मेहनत का धन मारने की कोशिश मत करिए, उनको उनका हक दीजिए। और सरकारी काम हो या प्राइवेट नौकरी हो, उसमें ईमानदारी बरतिए। नंबर दो वाले कामों से बचिएगा, नहीं तो बड़ी हानि होगी। और नंबर दो के रास्ते पे चलेंगे तो फिर नंबर तीन का रास्ता भगवान चुनेंगे, नंबर तीन का रास्ता होता है जेल का रास्ता। तो गलती मत करिएगा, थोड़ा सा अप एंड डाउन है, लेकिन घबराने की आवश्यकता नहीं है। हल्के फुल्के झटके आएंगे, जैसे सड़क पर जाते हैं तो दो चार स्पीड ब्रेकर आते हैं, आधा रास्ता बहुत अच्छा हुआ, एक स्पीड ब्रेकर आया, छोटा सा झटका लगा, फिर गाड़ी निकल गई। तो ऐसे ही समझ लीजिए, चिंता की आवश्यकता नहीं, कोई बड़ी हानि नहीं होगी। हड़बड़ी में, जल्दबाजी में, किसी की बातों में आकर आप अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मत मारिएगा। बाकी सब ठीक है। अगर आपके पास आपकी जन्म कुंडली है तो उसमें ग्रहों की स्थिति देख लीजिए। अगर आपके पास जन्म कुंडली नहीं है तो जन्म कुंडली बनवाइए। शनि और अन्य ग्रहों को देखिए, शनि, मंगल, सूर्य, सभी ग्रहों को यहाँ पर देखा जाएगा क्योंकि सब एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। तो जब सभी ग्रह मजबूत होंगे, सबका आशीर्वाद मिलेगा, तो हानि की संभावनाएं बहुत कम हो जाती हैं। और अगर ग्रह खराब होंगे तो हानि हो सकती, हो सकता है शनि हानि ना कराए, कोई दूसरा ग्रह हानि करा दे, फिर क्या करेंगे। तो इसलिए कुंडली की जांच कराना बहुत आवश्यक होता है। अपनी कुंडली की जांच कराएं और अपने बारे में सब कुछ जानें और दिए गए नंबरों पर संपर्क करें, क्योंकि जीवन आपका है। कमाएंगे तो आप, खाएंगे तो आप, गरीब रहेंगे तो आप, अमीर होंगे तो आप। सोच लीजिए कैसा जीवन जीना है। नमस्कार।